नमस्कार, Hindi Sadhan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में UGC NET previous year paper को लेकर मैं उपस्थित हुई हूँ। आइए प्रश्नों के क्रम को शुरू करते हैं। यह सभी के सभी प्रश्न आपके आने वाले यूजीसी नेट परीक्षा के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है, तो वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें। यूजीसी नेट के कई सारे वीडियो Hindi Sadhan चैनल पे अपलोड है, अगर आपने उसे नहीं देखा है तो अवश्य ही देख ले। उसमें आपको सिलेबस के अनुसार सभी अलग-अलग विधाओं पे वीडियो बने हुए हैं, तो आपने उसे नहीं देखा है तो कम समय में अगर आप तैयारी को बहुत ही अच्छा करना चाहते हैं तो उसे ज़रूर देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं प्रश्नों के क्रम को। पहला प्रश्न है, खड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? ऑप्शन है झांसी, कानपुर, मेरठ, अलीगढ़। तो ये बहुत ही आसान प्रश्न है। खड़ी बोली मेरठ बोली जाती है, मेरठ उत्तर प्रदेश में है। अगला प्रश्न है, नागरी लिपि का विकास किस लिपि से हुआ है? ऑप्शन है खरोष्ठी, ब्राह्मी, नागरी लिपि और हिब्रू। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नागरी लिपि का विकास ब्राह्मी लिपि से हुआ है। अगला प्रश्न है, दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है वर्धा, बेंगलोर, हैदराबाद, मद्रास। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, मद्रास। दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय मद्रास में है। अगला प्रश्न है, प ध्वनि का उच्चारण स्थान है। ऑप्शन है दंत, ओष्ठ, मूर्धन्य, कंठ। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ओष्ठ। अगला प्रश्न है, गोस्वामी गोरख गोकुलनाथ द्वारा लिखित ग्रंथ का नाम है। तो गोस्वामी गोकुलनाथ के द्वारा लिखित ग्रंथ इसमें से कौन है? तो चौरासी वैष्णवों की वार्ता इनके द्वारा लिखित ग्रंथ है। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अगला प्रश्न है, आल्हाखंड का रचयिता कौन है? ऑप्शन है चंदबरदाई, जगनिक, नरपति लाल, अब्दुल रहमान। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, अब्दुल रहमान। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन अलवार महिला संत है? ऑप्शन है अंडाला, अक्का मासी, सहजोबाई, मीराबाई। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, अंडाला। अगला प्रश्न है, तुलसीकृत कृष्ण काव्य कौन सा है? ऑप्शन है कृष्णायन, कृष्ण चरित्र, कृष्ण चंद्रिका, कृष्ण गीतावली। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, तुलसीदास के द्वारा रचित कृष्ण काव्य है कृष्ण गीतावली।
अगला प्रश्न है, इनमें कौन अलवार महिला संत है? ऑप्शन है अंडाला, अक्कामासी। प्रश्न को तो हमने देख लिया है। अगला प्रश्न है, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी किसकी पंक्ति है? तो ये जो पंक्ति है, ऑप्शन है संत दादू दयाल, रैदास, पीपा, संत मल्टू दास। तो ये ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, रैदास की पंक्ति है प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाके अंग अंग बास समानी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन रीतिबद्ध नहीं है? ऑप्शन है मतीराम, केशवदास, धनानंद, चिंतानंद, चिंतामणि। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, घनानंद ये रीति मुक्त कवि के अंतर्गत आते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा लेखक भारतेंदु मंडल का नहीं है? ऑप्शन है प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, प्रेमगन, श्रीधर पाठक। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, श्रीधर पाठक। अगला प्रश्न है, एक भारतीय आत्मा नाम से कविता की रचना की। तो किन्होंने एक भारतीय नाम से, एक भारतीय आत्मा के नाम से कविता की रचना की है? तो ऑप्शन है मैथिली शरण गुप्त, माखनलाल चतुर्वेदी, सोहनलाल द्विवेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन। तो मैथिली शरण गुप्त सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा नाम सही नहीं है? तो देखिए यहाँ पर लिखा है ऑप्शन में पहला तार सप्तक, दूसरा तार सप्तक, तार सप्तक, तीसरा तार सप्तक। तो ऑप्शन पहला सही हो जाएगा कि पहला तार सप्तक नहीं है। पहला तार सप्तक के अंतर्गत ये नहीं आता है, सिर्फ तार सप्तक ही है। दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक और चौथा सप्तक है, लेकिन पहला सप्तक ना होकर यहाँ पर तार सप्तक होता तो ये सही होता। आइए अगले प्रश्न को देखते हैं। अज्ञेय की कौन सी रचना यात्रा पर आधारित है? ऑप्शन है एक बूंद सहसा उछली, आत्मनेपद, बाबरा अहरी, जयदोल। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, एक बूंद सहसा उछली। अगला प्रश्न है, कौन सी रचना शमशेर बहादुर सिंह की है? ऑप्शन है पीली छतरी वाली लड़की, पीली रात, पीली आंधी, एक पीली शाम। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, एक पीली शाम शमशेर बहादुर सिंह की रचना है। अगला प्रश्न है, प्रपद्धवाद किसका पर्याय है? ऑप्शन है नई कविता, नकेनवाद, अकविता, प्रयोगवाद। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, नकेनवाद। अगला प्रश्न है, कटरा भी आरजू किसकी रचना है? ऑप्शन है असगर वजाहत, गुलशेखर सानी, राही मासूम राजा, अब्दुल बिस्मिल्लाह।
ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, राही मासूम राजा। अगला प्रश्न है, नेपथ्य राग किसकी नाटक है? ऑप्शन है मीराकांत, मृणाल पांडे, त्रिपुरारी शर्मा, कुसुम कुमार। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मीराकांत की यह रचना है नेपथ्य राग। प्रश्न है अगला, रुद्रट वक्रोक्ति को शब्द अलंकार मानते हैं, इसे अलंकार किसने माना है? ऑप्शन है दांडी, क्षेमेंद्र, वामन, आनंदवर्धन। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, वामन। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन भरत मुनि के रस सूत्र का व्याख्याकार है? ऑप्शन है मम्मट, भट्ट लोल्लट, भामह, क्षेमेंद्र। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, भट्ट लोल्लट। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो यहाँ पर कुछ रचना दिया गया है और उसका सही अनुक्रम आपको बताना है। स्कंदगुप्त, पहला राजा, बकरी, कोर्ट मार्शल, यह सभी रचनाओं का सही अनुक्रम ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कविताओं का सही अनुक्रम क्या है? ऑप्शन आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप भी उत्तर देने की कोशिश करते रहें। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, मुक्ति प्रसंग, संसद से सड़क तक, अपनी केवल धार, आवाज़ भी एक जगह है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कृतियों का सही अनुक्रम क्या है? यहाँ पर कुछ कृति दिया है और सही अनुक्रम आपको बताना है। सही अनुक्रम हो जाएगा मैला आंचल, पानी के प्राचीर, लोक ऋण, जंगल कहाँ से शुरू होता है। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पत्रिकाओं के प्रकाशन का सही अनुक्रम क्या है? तो यहाँ पर कुछ पत्रिका के नाम दिए हैं, सभी ऑप्शनों को आप देख सकते हैं। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, सरस्वती, हंस, आलोचना, रविवार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम कौन सा है? अब यहाँ पर कुछ कहानी दिया हुआ है, उसका सही अनुक्रम आपको बताना है। तो ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, पुरस्कार, कफन, राजा निर्वंशिया, वापसी, ये इनका सही अनुक्रम हो गया।
पुरस्कार प्रसाद की कहानी है। सन 1930 ईस्वी में इस कहानी का प्रकाशन हुआ। कफन प्रेमचंद्र की कहानी है। सन 1936 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। राजा निर्वंशिया कमलेश्वर की कहानी है। सन 1956 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। और वापसी कहानी उषा प्रियवंदा की है। सन 1961 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। तो इस प्रकार से आपने यहाँ पर कहानी और उनके लेखक के साथ साथ उसके प्रकाशन को भी देख लिया। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित निबंधों का सही अनुक्रम कौन सा है? तो यहाँ पर आप कुछ निबंध दिए गए हैं और उसका सही अनुक्रम आपको बताना है कि कौन सा सही अनुक्रम है। ऑप्शन पहला सही हो जाएगा, प्रबंध प्रतिमा, अतीत के चलचित्र, ठेले पर हिमालय, प्रिया नीलकंठी। प्रबंध प्रतिमा निराला का निबंध है, अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा का है, ठेले पर हिमालय धर्मवीर भारती का है, प्रिया नीलकंठी कुबेरनाथ राय की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित का सही अनुक्रम क्या है? तो यहाँ पर अब सही अनुक्रम आपको बताना है, कौन सा सही अनुक्रम है। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, छायावाद, हालावाद, प्रगतिवाद, नकेनवाद। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस के कांडों का सही अनुक्रम क्या है? रामचरितमानस के कांडों का सही अनुक्रम हो जाएगा बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। रामचरितमानस गोस्वामी गोस्वामी तुलसीदास की रचना है और यह सात कांडों में विभक्त रचना है। यहाँ पर आपको बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, उसके बाद सुंदरकांड और लंका कांड, लंका कांड के बाद उत्तरकांड है। तो इस प्रकार से इन सात कांडों के नाम हो गए। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, काव्य शास्त्र के इन ग्रंथों को रचनाकार के नाम से सुमेलित कीजिए। अब जो भी प्रश्न आपको कम से कम पांच प्रश्न आपको मिलेंगे जो कि सुमेलित करना है, और वो सभी के सभी प्रश्न ऐसा नहीं है कि काव्य शास्त्र से ही है, अलग-अलग तरह के प्रश्न हैं। तो इन प्रश्नों को भी बड़े ध्यान से आपको देखना चाहिए। ध्वन्यालोक आनंदवर्धन का है।
साहित्य दर्पण, आचार्य विश्वनाथ, रसगंगाधर, पंडित जगन्नाथ, काव्य प्रकाश, मम्मट। तो इस प्रकार से यहाँ कूट जो दिया हुआ है इसमें देखते हैं कौन सा कूट में सही मिलान हो रहा है। ध्वनियल एक का तीसरा किस ऑप्शन में है? ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। यहाँ पर बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। इन रचनाकारों को उनकी रचनाओं के साथ सुमेलित कीजिए। तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा है रचनाकार और उनके रचनाओं को सुमेलित करना है। गुलाब राय, इनकी रचना कौन सी है? मेरी असफलताएं। बच्चन, नीर का निर्माण, वियोगी हरि, मेरा जीवन प्रवाह, यशपाल, सिंहावलोकन। तो इस प्रकार से यहाँ कूट में आपको मिलान करना है, कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन पहला ही सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित आलोचकों तथा उनकी कृतियों का सुमेलन कीजिए। यहाँ पर कुछ आलोचक और उनकी कृति के नाम दिए हुए हैं, आइए देखते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनका रस सिद्धांत है। नागेंद्र, कबीर, देवराज, छायावाद का पतन, मुक्तिबोध, नए साहित्य का सौंदर्य। तो इस प्रकार से यहाँ पर कूट तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है जिसमें से पत्रिकाओं का संपादन के साथ सुमेलित करना है। पत्रिका है हिंदी प्रदीप, यहाँ पर आपको मैं दिखाना चाहूँगी। हिंदी प्रदीप बालकृष्ण भट्ट का है। बंगदूत राजा राममोहन राय, उदंड मार्तंड, पंडित जुगल किशोर, मतवाला निराला की रचना है। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑप्शन कूट जो सही होगा वह पहला सही हो जाएगा।
आगे है प्रश्न है, कवियों की कृतियों का सुमेलन कीजिए। केशवदास इनकी कौन सी कृति है? केशवदास की रसिक प्रिया। मतीराम, मतीराम का ललित ललाम है। भूषण इनका रचना है शिवा बावनी। देव इनका रचना है भावविलास। इस प्रकार से कूट दूसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों और कवियों का सुमेलन कीजिए। तो यहाँ पर पंक्ति और कवि दिए हुए हैं, इनको आपको सुमेलित करना है। कनक कदली पर सिंह समार लता पर मेरु सामने, यह पंक्ति किसकी है? विद्यापति की है। नैन नचाए कही मुस्काए लल्ला फिर अयो खेलन होरी, यह पंक्ति पद्माकर की है। अति सुधो स्नेह को मार्ग, ये धनानंद की पंक्ति है। अगला पंक्ति है, मोर पखा सिर ऊपर राखी हो कुंज की माला गले पहिरायो, यह पंक्ति मतीराम की है। तो इस प्रकार से यहाँ पर कूट जो दिया हुआ है इसमें दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का कवियों के साथ सुमेलित कीजिए। स्नेह निर्झर बह गया, ये निराला की है पंक्ति। ओ करुणा की शांत कछार, यह जो पंक्ति है ये प्रसाद की है। सखी वे मुझसे कहकर जाते, मैथिली शरण गुप्त। दिवस का अवसान समीप था, हरिऔध की है। तो इस प्रकार से ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पात्रों को नाट्य कृतियों से सुमेलित कीजिए। किस नाटक के कौन से पात्र है उसको सुमेलित करना है। स्कंदगुप्त, पंच प्रबुद्ध, पंचबुद्धि। कोणार्क का पात्र है विशु। आषाढ़ का एक दिन पात्र है विलोम। सूर्य की पहली किरण से अंतिम किरण तक शीलवती। इस प्रकार से इन नाटकों का पात्र सुमेलित हो गए। देखते हैं कौन सा कूट सही हो गया। कूट तीसरा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रचनाकारों और रचनाओं को सुमेलित कीजिए।
जैनेन्द्र, इनका रचना है मुक्तिबोध। निर्मल वर्मा वेदिन, ओम प्रकाश वाल्मीकि जूठन, प्रभा खेतान आओ पेपे घर चले। तो इस प्रकार से यहाँ पर जो कूट सही हो जाएगा ऑप्शन पहला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कवियों को उनकी कृतियों के साथ सुमेलित कीजिए। सुमित्रा नंदन पंत, इनकी कौन सी कृति है? स्वर्णधूलि, जयशंकर प्रसाद, लहर, निराला, अर्चना, हरिवंश राय बच्चन, एकांत संगीत। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, कूट चौथा में सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है जो कि स्थापना और तर्क से दिया हुआ है। स्थापना है मिथक मानव इतिहास को समझने का द्वार है। तर्क है क्योंकि ये इतिहास की भांति तथ्यात्मक होते हैं। इसमें से ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए सही है, आर गलत है। अगला प्रश्न है स्थापना और तर्क से ही। स्थापना पश्चिम के नए ज्ञानोदय ने बहुस्तरीय वर्चस्ववाद को बढ़ावा दिया। तर्क है उसी कारण साहित्य में विकेंद्रीकरण की प्रवृत्ति बढ़ी। ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है। अगला प्रश्न है स्थापना रहस्यवाद की कविताओं में सबसे अधिक विरक्तिजनक दो बातें होती है, भाव में सच्चाई का अभाव और व्यंजना की कृत्रिमता। तर्क है क्योंकि भाव का संबंध विशुद्ध अध्यात्म से होता है। इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है। अगला प्रश्न है, स्थापना साधारणीकरण की अवस्था में सामाजिक या दर्शक भाव मुक्त होकर एकाग्र चित्त से रस का अनुभव करता है। तर्क, इसलिए पश्चिमी नाट्य चिंतक ब्रेख्त ने भी इस बात का समर्थन किया है। कौन सा उत्तर सही हो जाएगा? ऑप्शन चौथा सही होगा, ए सही है, आर गलत है। अगला प्रश्न है, स्थापना कला सौंदर्य का विधान करती है। तर्क, कविता में असुंदर और कुरूप वस्तुओं का वर्णन भी कलात्मक सौंदर्य के अंतर्गत आता है। ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों ही सही है। स्थापना, अगला प्रश्न है, स्थापना श्लिष्ट या अनेकार्थी शब्दों के द्वारा अनेक अर्थों में अभिधान में शब्द श्लेष अलंकार होता है। तर्क है, क्योंकि इसमें सार्थक अथवा निरर्थक शब्दों की आवृत्ति होती है। ऑप्शन चौथा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों सही है। अगला स्थापना और तर्क से ही प्रश्न है। स्थापना, ज्यों-ज्यों सभ्यता बढ़ती गई त्यों-त्यों ज्ञान सत्ता बुद्धि व्यवसायात्मक होती गई। तर्क, क्योंकि इसमें भाव सत्ता का अभाव है। कौन सा ऑप्शन सही है? ऑप्शन तीसरा सही हो जाएगा, ए और आर दोनों ही सही है। इस प्रकार से आज हमने लगभग 45 प्रश्नों को सॉल्व किया। ये प्रश्न आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं। और वैसे भी सभी के सभी ये प्रश्न जो है ये प्रीवियस ईयर नेट एग्ज़ाम में पूछे गए प्रश्न है। दिसंबर 2006 हिंदी प्रश्न पत्र है जो कि सेकंड पाली में ये परीक्षा हुआ था। तो UGC-NET हो या किसी भी परीक्षा, प्रतियोगी परीक्षा का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होता है उसको देखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कई बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से हूबहू ही प्रश्न उठाकर रख दिए जाते हैं। तो अगर ऐसे में आप प्रश्नों को सॉल्व करते हैं या एक बार देख कर जाते हैं तो आपको उत्तर का चुनाव करने में आसानी होगी। और वैसे भी नेट एग्ज़ाम में तो नेगेटिव मार्किंग है, तो इसमें अगर आपको ज़रा भी संदेह हो तो उस उत्तर को कभी भी टिक ना करें। संदेह होने से आपका उत्तर गलत भी हो सकता है, तो जिसमें आपको मतलब पूरी तरह से जानकारी हो उसी प्रश्न को सही करें।
नहीं तो आपका ऐसे ही करते करके अगर एक एक क्वेश्चन गलत होगा तो आपके सही मार्क्स भी चार सही, आपके चार गलत होगा तो एक सही मार्क्स भी काट लिए जाएंगे। तो इन सभी छोटी छोटी बातों का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो देखने के लिए सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर ले, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब किए हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नए हैं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अवश्य सब्सक्राइब कर ले।